Class 11th में कौन सा सब्जेक्ट लें, यदि आपके मन में भी यही सवाल चल रहा है तो आपने बिल्कुल सही वीडियो पर क्लिक किया है। जब हम क्लास टेंथ पास करते हैं तो हमारे मन में यही सवाल आता है कि क्लास 11th में कौन सा सब्जेक्ट लें, कौन सा सब्जेक्ट हमारे लिए सही होगा। लेकिन दोस्तों आप बिल्कुल भी परेशान ना हों, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे, आपको सभी सवालों का जवाब आपको मिल जाएगा। इसलिए इस वीडियो को पूरा जरूर देखें और इसी प्रकार की कैरियर गाइडेंस से संबंधित वीडियो देखने के लिए चाहें तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, ठीक है। और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, ठीक है। तो चलिए टाइम को वेस्ट ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। यदि आप क्लास 11th में कोई सब्जेक्ट लेना चाहते हैं तो कोई सब्जेक्ट लेने से पहले आपको यह पता होना चाहिए कि आप भविष्य में क्या बनना चाहते हैं। क्या आप मेडिकल फील्ड में जाना चाहते हैं या इंजीनियर या किसी अन्य क्षेत्र में, यह जानना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बहुत सारे विद्यार्थियों की यही समस्या होती है कि वह यह नहीं जान पाते कि उनकी रुचि किस क्षेत्र में है। यह आप, क्या आप भी यह तय नहीं कर पा रहे तो परेशान भले ही ना हो, यह समस्या बहुत सारे विद्यार्थियों की होती है। यदि आप अपनी रुचि के बारे में जानना चाहते हैं तो एक तरीका है जिससे आप अपनी रुचि के बारे में जान सकते हैं। अब आप कहेंगे कि सर वो तरीका क्या है, तो बहुत ही सिंपल है। यदि आप क्लास 11th में एडमिशन लेना चाहते हैं तो इसका मतलब है कि आपने कक्षा नवीं और अपनी कक्षा दसवीं की परीक्षा पास कर ली होगी। तो कक्षा नवीं और कक्षा दसवीं में आपने जो भी सब्जेक्ट पढ़े हैं, जैसे कि आप कक्षा नवीं में आपने साइंस पढ़ा होगा, मैथ पढ़ा होगा और सोशल साइंस के अंदर आपने हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स आदि सब्जेक्ट पढ़े होंगे। तो जब आप इन सभी सब्जेक्ट को पढ़ते थे तो आपको कुछ सब्जेक्ट, कोई सा एक सब्जेक्ट ऐसा होता था जिसमें आपको पढ़ने में बहुत ज़्यादा मन लगता था, ठीक है। तो सभी स्टूडेंटों का अलग-अलग रहता है, किसी को मैथ पढ़ने में मज़ा आता है, किसी को साइंस में इंटरेस्ट रहता है, किसी का हिस्ट्री में पढ़ने में मज़ा आता है। तो ये आपको देखना है कि आपको कौन सा सब्जेक्ट पढ़ने में अच्छा लगता था। जिस सब्जेक्ट को पढ़ने में आपको मज़ा आता था, यानी कि वो आपकी उस सब्जेक्ट में रुचि थी और वही सब्जेक्ट लेकर आपको आगे पढ़ना चाहिए। यदि आपको गणित और साइंस पढ़ने में मज़ा आता था तो आप क्या साइंस स्ट्रीम को ले सकते हैं। लेकिन यदि आपको हिस्ट्री, पॉलिटी जैसे सब्जेक्ट पढ़ने में अच्छे लगते थे तो आप आर्ट्स भी ले सकते हैं। वहीं यदि आपको इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट अच्छा लगता था तो आप कॉमर्स फील्ड भी चुन सकते हैं, ठीक है। लेकिन किसी भी सब्जेक्ट को चुनने से पहले कुछ आपको बेसिक पॉइंट रहते हैं जिनको आपको ध्यान रखना जरूरी है। जैसे कि आप यदि कोई भी सब्जेक्ट कक्षा 11वीं में लेना चाहते हैं तो इस बात का आपको ध्यान रखना है कि वो आपके इंटरेस्ट के अनुसार होना चाहिए और आप अपना भविष्य जिस क्षेत्र में बनाना चाहते हैं उससे संबंधित आपका वो सब्जेक्ट होना चाहिए, ठीक है। और ऐसा नहीं है कि सभी सब्जेक्ट, जैसे कि बहुत सारे स्कूल में बहुत सारे स्टूडेंट साइंस स्ट्रीम ले, लेते हैं, तो ऐसा नहीं है कि आप भी साइंस स्ट्रीम लें। आपका जो इंटरेस्ट है आप उसके अकॉर्डिंग ही आपको अपना सब्जेक्ट लेना है।
जो विद्यार्थी डॉक्टर बनना चाहते हैं उनके लिए ज़रूरी है कि वह साइंस स्ट्रीम के अंतर्गत बायोलॉजी सब्जेक्ट लें। इसी प्रकार बहुत सारे सब्जेक्ट रहते हैं जिनके बारे में मैंने डिटेल से हमारी एक वीडियो में बताया है कि यदि आप साइंस लेते हैं तो उसमें भी आपको मैथ और बायोलॉजी दो सेक्शन में विभाजित किया गया है और उनमें कौन कौन से सब्जेक्ट रहते हैं वो मैंने एक वीडियो के माध्यम से बताया है, ठीक है। साथ ही साथ आर्ट्स में कौन से सब्जेक्ट आपको पढ़ने होंगे, आपको कॉमर्स में कौन कौन से सब्जेक्ट पढ़ने होंगे, ये सभी मैंने आपको एक वीडियो के माध्यम से बताया है। यदि आप उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इस वीडियो की लिंक मिल जाएगी, वहां से जाकर आप इस वीडियो को देख सकते हैं। तो आशा करते हैं ये जानकारी आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें जिससे उनके भी सारे डाउट क्लियर हो जाएं, ठीक है। तो इस वीडियो को हम यही समाप्त करते हैं। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद।